मेरे कुकिंग शेनल में आपका स्वागत है आज हम आप लोगों के शाज शेयर करेंगे कच्छे आम का मुरब्बा गर्मी का मोसम है हम आम का मुरब्बा बना के रख लेंगे बच्चे इसे बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं हमने एक किलो आम लिए है इने दोके साफ कर लिए है अब हम इने सबसे पहले छील लेंगे सारे आमको अमने छील लिया है अब हम इने पीसिस में कट करेंगे बीच में से गुटली है इसे भी निकालकार अलग कर देंगे और इसके पीसिस कर kicking ए बड़े-बड़े कुछ इस तरीके से छोटे बड़े आप आपकी पसंद से कर ले सकते इसी तरीके से हमें सारी कच्छे केरियों के पीसिस कर लेने हैं अरे कच्छी आमके पीसी इस हमने कर लिए हैं लंबे तुकडव में अब हम इने उबालने के लिए रखेंगे उबालने के लिए सबसे पहले हम एक भगोनी लेए और एक भगोनी में सारे कटे हुए आम एड़ कर देंगे पानी एड़ करेंगे कि हमारे आम अच्छे से डूब जाए हम इससे रख देंगे गेस पे गेस पर होदी शह अब हम इसे झदक कर पांच मिनिट के लिए पकाएंगे दो मिनिट के लिए इसे हम हाई पे पकाएंगे, तीन मिनिट के लिए गेस का फ्लेम लो करके पकाएंगे, दो मिट हो चुके हैं, उन्हें उबलते हुए, अब हम गेस का फ्लेम लो करके अब हम इने तीन मिनिट के लिए और उबालेंगे, हमें इने ज्यादा नहीं उबालना ह कि यह ढूत जाए बसाब हम कि इसका फ्लें बंद कर देंगे अब मुष्श होदें गई हुआ दूसरे taste की पाणि को फेक हैं कि यह दूस में यूस कर सबूल पानी को थंडा हो जाने दें अब हम एक बावल में निकाल लेंगे हमने एक किलो चीनी ली हुई यह अब हम मुरब्वे में इसे भी एड कर देंगे अब हम इसे एक गंटे के लिए ढखके रख देंगे एक गंटा हो चुका है हम मुरब्वे को चेक कर लेते हैं चीनी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है हमारी जो केहरी है वो देखिए कितना पानी छोड़ दिया है अब हम इसे कुप कर लेंगे हम कडाई में एड कर देंगे अब हमें इसे कुप करना है चलाते हुए कुप करना है एक तार की चासनी बन जाए हमें इसे जब तक पकाना है अब हम इसमें एड करेंगे वन टेबल स्पूर लाइची पाऊडर इसमें एक पिंच यलो फूट कलर एड कर देंगे ओपिशनल है अगर आप चाहे तो एड़ कीजिए वरना इसकीप कर दीजिए इससे कलर भूत अच्छा आएगा गेस का फिलिम हाई करके ही हमें इसे पकाना है इसे लगादार चलाते जाना है और पकाते रहना है जासली हमारे अच्छे सगारी हो चुकी है अब हम चैक कर लेते हैं कि हमारे चासली उइक तार्भी बनी है यान पाजनेगे हम इसे नदा कर लेंगे ओर ऐसे चेक कर लेंगे आफ के सॉरण खुरस Михोडिमे आफ कर देंगे और इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे ठंडा होने के बाद ही और गाडा हो जाएगा मुरब्बा अच्छे से ठंडा हो चुका है अब हम इसे जार में डाल देंगे ये मुरब्बा हमारा साल भर चल सकता है अगर हम सफाई का ध्यान रखे गेली चमस या गेले हाथ नहीं डालेंगे तो इस मुरब्बे को हम साल भर चला सकते हैं ये बिल्कुल खराब नहीं होगा अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए शेर कीजिए मेरे चैनल को सस्क्राइब जरूर कीजिए मिलते हैं नेस्ट वीडियो में थाइक्स एफोर वाची